इंग्लिस सभी बोलना चाहते हैं लेकिन सब अपने अपने कामों में बीजी रहते हैं कोई आफिस में वर्क करता है उसमें बीजी रहता है कोई हाउस वाइफ है जो अपने घर के कामों में बीजी रहती है लेकिन इंग्लिस तो सभी बोलना चाहते हैं एक अच्छे फ्लुए कर सकते हो हाउस वाइफ आपको बताने वाली हूं जो मैं सिखाने वाली हूं बस आपको वो सुनना है आज में आप लोग्way को daily यूज होने वाले इंगलिज के sentences को कराने वाली डेली उस सेंटेंसेस होते क्या है जो डेली बोले जाते हैं इंगलिस के सेंटेंसेस वही तो डेली उस सेंटेंसेस होते हैं तो अगर हम डेली उस होने वाले सेंटेंसेस को ही कर लेते हैं तो सोच हम डेली इंगलिस बोल पाएंगे न इसलिए मैं आप लोग के लिए डेली उस आपको और आप उसमें बता रहे हो कि मैं तुम्हारी हालत को समझती हूं तो आप बोल सकते हो आइंफथाइस विथ यू यहां हालत जो आप बोह रहे हो ना हालत के लिए इंफथाइस का यूज किया गया है मैं तुम्हारी हालत समझती हूँ, I empathize with you, मुझसे पंगा मत लो, don't mess with me, मुझसे पंगा मत लो, don't mess with me, यहाँ पर जो पंगा बोह रहे हो ना, पंगा के लिए आपको mess का use किया गया है, मुझसे पंगा मत लो, don't mess with me, दाल में कुछ काला है, इस तरश हम बोलता है ना, दाल मे कुछ काला है, तो हम बोल सकते हैं, something is fishy, something is fishy, दाल में कुछ काला है, मुझे मजबूर मत करो, don't compel me, don't compel me, मुझे मजबूर मत करो, जाहिर सी बात है, it's obvious, कपड़े सुखा दो, hang the cloth to dry, मतलम कपड़े को टांग दो, कपड़े सुख जाएंगे, मैं यू गया, यू आया, इ तो हम बोल सकते, I'll be back in a flesh, I will be back in a flesh, जासूसी मत करो, don't spy, जासूसी मत करो, don't spy, आपको वीडियो देखने के जरुवत नहीं है, बस आप मेरी बातों को सुनिये, लेकिन आपको एक काम जरू करना है, मैं एक बर हिंदी वाले sentences बोर रही हूँ, then मैं इंगलिश वाले sentences को बो आपको मेरे साथ बोलना है, तभी आपकी प्रैक्टिस हो पाएगी, क्योंकि अगर इंगलिश बोलना है, तो प्रैक्टिस तो करना ही पड़ेगा, तो आप मेरी बातों को सुनिये एक बार और दूसरा बार में मेरे साथ बोलिए, आपको भी सेखने में मजा आएगा, मुझ आइस्क्रीम खाने का मन कर रहा है, तो हम बोल सकते हैं, आइस्क्रीम, आइस्क्रीम, या फिर आप आइस्क्रीम के जगह कुछ भी आइड कर सकते हो, मुझे चोकलेट खाने का मन कर रहा है, आइफिल लाइक हाविं चोकलेट, मुझे केक खाने का मन कर रहा है, आइफिल ला रहो आठा गुंद लो किसी वहाइज देरो कि आठा गुंद लो तो आप वो सकते हो नीडद को नीडद को इसे हम बोलें ठीक कि डाष रोटिया यानिके चाप्तीज रोटिया बेल利ो रोड़ चापाऊती। रोटी कैसे बेलू, मुझे तो बेलना ही नहीं आता तो इस तरह से बोलेंगे ना रोटी कैसे बेलू, तो हम बोलेंगे How to roll the चपाथी How to roll the चपाथी, रोटी आग कैसे बेलू इसे छूना मत जब तक यह ठंडा ना हो जाए माल लो आप आईस्क्रीम बना रहे हो तो आप आईस्क्रीम बना के freeze में रख दिये अब बच्चे क्या होते उनसे wait नहीं होता कि आईस्क्रीम कब जमेगी कब हम खाएंगे तो वो छुने के जित करते हैं आप उन्हें बोलता हो ना इसे मच छोना जब तक यह धंडा ना हो जाया जब तक यह धंडा ना हो जाया जब तक के लिए अंतिल का यूज किया गया है इसे मच होना जब तक ये ठंडा ना हो जाए उसे गाली मत दो, डोंट अब्यूस हिम दिल पे मत लो, डोंट टेकिट टो हाट मुझे ऐसा लगता है, I think so मुझे ऐसा लगता है कि आप मेरे साथ बोल बोल का प्रैक्टिस कर रहे होगे मुझे ऐसा लगता है, I think so तो गाइस एक सेंटेंस आप लोग के लिए, आप लोग वीडियो देख रहे होंगे तो आप लोग को तो मैं होमवग दूँगे, तो आप लोग काफी मज़ा आएगा तो चले एक मैं होमवग देती हूँ किसे मच हूओ, ये बहुत गर्म है इसका एंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है नेक्स्ट है हमारा, तुम फाल्तू में चिन्ता कर रहे हो कोई होता है न, छोटी-छोटी बातों को लेकर चिन्ता करने लगता है तो आगे वाले उसे बोलता है कि तुम फाल्तू में चिन्ता कर रहे हो तो हम बोल सकते हैं, ये मेरी खासियत है यह मेरी खासियत है यह हुई ना बात जैसे कोई काम कर देता है तो हम बोलते हैं यह हुई ना बात तो हम बोल सकते हैं यह तुम्हारे बस के बाहर है इसे मत करना यह तुम्हारे बस के बाहर है इट्स बियोंड यूर कैपसिटी यह तुम्हारी बस के बाहर है यानि कि तुम्हारी चमता के बाहर है कपैसिटी का यूज हम चमता के लिए भी कर सकते हैं मुर्ख मत बनो, don't be silly भारी बारिश के कारण गेम रद कर दिया गया मान लो क्रिकेट मैच होने वाला था लेकिन भयानक बारिश आ गई जिसके वाज़े से गेम रद कर दिया गया तो हम बहुत सकते हैं कितना बढ़िया सुझाओ है कितने सर्म की बात है What a same कितने सन की बात है What a same एक सेंटेंस आप लोग के लिए है भारे बारिश के कारण वज पढ़ने नहीं आया इसका अंसर आपको comment box में करना है Next है क्या तुम्हें समझ नहीं है कोई गलत काम कर देता है तो हम उसे बोलते हैं क्या तुम्हें समझ नहीं है इसे नहीं करना चाहिए था क्या तुम्हें समझ नहीं है Don't you have sense Don't you have sense क्या तुम्हें समझ नहीं है ये मेरी सराफत है कि मैंने तुम्हें छोड़ दिया ये मेरी सराफत है It's my decency It's my decency ये मेरी सराफत है मेरी दाई आंग फड़क रही है, ऐसा भी हम बोलते हैं, मैं आज आपको जितने भी word बताऊंगी वो अपनी डेली लाइप में यूज करते ही हैं, जितने sentences आपको देखने को मिलेगा, सारे sentences आप अपनी डेली लाइप में यूज करते ही हैं, तो आप सारे slide का screenshot लेना तो बिल right eye is twitching उसे szraap मत दो don't curse her don't curse her इनसान्यत नाम की भी कोई चीज होती है there is something called humanity to here money to use इनसाननाम की भी कोई होती है there is something called humanity 2- ration इसी बुलाऊ उसे बुलाऊ call her क्या तुम्हें यकीन है आर यू शॉर क्या तुम्हें यकीन है आर यू शॉर गाइस और एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए मेरी बाई यांग फड़क रही है इसका एंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है मालो आपने कुछ सोचा कि यारी भाई उसी ने गलास तोड़ा है बाद में आपको यकीन हो जाता है वो खुदी बोलता है कि हाँ भाई मैंने गलास तोड़ा है तो आप बोलते हो ना मेरा सक सही निकला मुझे एक मौका दो, give me a chance जो मन करें वो करो, मेरी बात तो तुम सुनते नहीं हो, जो मन करो वो करो Do whatever you feel like जी चाहता है कि उसे मार दू, I feel like hitting him जी चाहता है I feel like कि उसे मार दू, hitting him अभी नहीं, बाद में, note now, letter अंजाम बुरा होगा, result will be bad फिल्हाल, as of now, फिल्हाल के लिए छोड़ो इसे तो फिल्हाल के लिए बोल सकते हो, as of now क्रिपया माफ कीजिए, please excuse me एक सेंटेंस आप लो के लिए है जो मन करें वो खा लो इसका एंसर आपको comment box में करना है next है, इससे अभी करो do it now, इससे अभी करो बच्चे होते हैं न, homework नहीं बनाते हैं तो मम्मी उन्हें समझाते वे कहती है इससे अभी करो do it now मेरे पास आओ, come to me मैं पढ़ने लगा I begin to read आपने जब मुझे बुलाया मैं पढ़ने लगा I begin to read दोबारा मिलेंगे see you again अब क्या what now सब तो मैंने कर दिया अब क्या what now किस लिए what for किस लिए वहाँ जाना है what for समय समाप्थ हुआ times up समय समाप्थ हुआ times up बहुत बढ़िया awesome बहुत बढ़िया awesome एक sentence आप लोग के लिए है बोलो अब क्या करना है इसका answer आपको comment box में करना है next है थूको मत don't speak सर्माव मत don't be sigh जैसे आपकी मर्जी as you like as you like किसी भी कीमत पर at any coast किसी भी कीमत पर at any cost उसे छूना मत don't touch it कोई लड़का बहुत बुरा है तो parents समझाते वे कहते हैं कि उसका साथ छोड़ दो उसके साथ से बचो तो बोल सकते avoid her company उसके साथ से बचो मतलम उसकी संगती खराब है उसकी संगती में मत रहो उसके साथ से बचो avoid her company इससे लिखो note this down आज ठंड है it's cold today एक सेंटेंस आप लोग के लिए है आज बहुत गर्म है इसका अंसर आपको comment box में करना है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई how dare you तुम घबराय हुए क्यों हो why are you nervous तुम घबराय हुए क्यों हो why are you nervous तुम्हारी आकात क्या है मतलम कोई बहुत डेंगे हाखता है कोई अपनी बहुत तारीफ है करता रहता है तो अचानक आप बोल देते हो तुम हो कौन तुम्हारी आकात क्या है तो तुम्हारी आकात क्या है के लिए बोल सकते हो what's your status अपनी तारीफ किये जारा तुम्हारा घबराद कर देगा चोटी चोटी बातों से परिशान नहीं होते आज कल क्या कर रहे हो? उसी मनाने की कोई जरुवत नहीं है एक सेंटेंस आप लोग के लिए है तुम इतने घबराओ मत इसका अंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है इससे क्या फर्ग पढ़ता है? What's different does it make? What difference does it make? इससे कोई फर्ग नहीं पढ़ता It doesn't make any difference It doesn't make any difference मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? What wrong have I done to you? मैंने जाने में तुम्हारा दिल दुखा दिया I hurt you unintentionally I hurt you unintentionally मैंने जाब के लिए तुम्हारी सिफारिस कर दी I have recommended you for this job I have recommended you for this job आगे से ध्यान रखना Keep in mind from now Keep in mind from now इस मामले को किसी तरह सुल्जाओ Short out this matter somehow Short out this matter somehow मैं रोज रोज दाल खाकर थक गया हूं I am fed up with eating दाल डेली यहाँ पे जो दाल है ना इसके लिए हम दाल का यह यूज करेंगे क्योंकि यह पका हुआ दाल है आप एक सेंटेंस आप लोग के लिए है मैं रोज रोज रोटी खाकर थक गया हूं इसका एंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है नेक्स्ट है वे सभी हमारे अपने हैं All of them are dear to us तभी के तभी उसने मना कर दिया She refused then and there मतलब आपने कोई प्रस्ताव के सामने रखा कोई प्रपोजल रखा उसने तभी के तभी मना कर दिया तो हम बो सकते हैं She refused then and there आवाज नीचे बहुत बोल लिया तुमने आवाज नीचे Lower your voice उस पे भरोसा मत करो Don't rely on her Don't rely on her वो सारा दिन चुप-चुप सी लग रही थी She seems very quiet all day She seems very quiet all day मैंने उसे हाल में ही देखा I have seen her recently I have seen her recently मैंने उसे हाल में ही देखा मैं हमेशा तुम्हारा साथ दूँगा I will always stand by you I will always stand by you सुबह-सुबह पढ़ाई करना मेरे बस की बात नहीं है Studying early in the morning is not my cup of tea मेरे बस की जो बात हम बोलते हैं उसके लिए हम cup of tea का यूज़ करते हैं Studying early in the morning is not my cup of tea सुबह-सुबह पढ़ाई करना मेरे बस की बात नहीं है एक sentence आप लोग के लिए है उसे मनाना मेरे बस की बात है इसका answer आपको comment box में करना है Guys अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हो तो please वीडियो को like करें क्योंकि आप लोगों के like से हमें motivation मिलती है ऐसे वीडियो बनाने की Next time मुझे कोई परवान नहीं है के तुम कौन हो I don't care who you are I don't care who you are मैं उससे निपट लोगी I'll deal with her मैं उससे निपट लोगी I'll deal with her मेरी बात लिख लो Mark my words मेरी बात लिख लो Mark my words इस मामले में मेरी मिली जूली राय है I have a mixed opinion on this I have a mixed opinion on this इस बात को अपने तक ही रखना Keep it to yourself Keep it to yourself मेरा सिर्मत खाओ Don't neck me मेरा सिर्मत खाओ Don't neck me क्या अनाप्षना बख रहे हो What rubbish are you talking मतलब कोई जो तो बखता रहता है न तो हम बोलता है न क्या अनाप्षना बख रहे हो What rubbish are you talking मैं तुम्हें कुछ बताता हूँ ध्यान से सुनो Let me tell you something मैं तुम्हें कुछ बताता हूँ Let me tell you something ध्यान से सुनो Listen attentively Let me tell you something Listen attentively मैं तुम्हें कुछ बताता हूँ ध्यान से सुनो Next step या तो तुम जो या मुझे जाने दो Either you go or let me go Either you go or let me go या तो तुम जो या मुझे जाने दो या तो हम बोरन उसके लिए आइदर का यूज किये और या के लिए और का यूज किये या तो तुम जो या मुझे जाने दो आइदर यू गो और लेट मी गो सच कहूं तो मैं बहुत खुस हूं सच कहूं तो के लिए करता हूँ I like you मैं तुम्हें पसंद करता हूँ I like you मुझ पर एक एहसान कर दो do me a favor मैं सहर कैसे जा सकता हूँ how can I go to the city मैं सहर कैसे जा सकता हूँ how can I go to the city क्या तुम अधर जाओगे या मैं जाओ आपको टोकनी के लिए माफी चाहता हूँ I'm sorry to interrupt you I'm sorry to interrupt you एक लास सेंटेंस आप लोग के लिए है तुम हर बात में मुझे टोकते हो इसका आपको कमेंट बॉक्स में करना है गाइस आपको वीडियो कैसे लगे कमेंट बताना बिल्कुल भी न भूले अगर आपने अभी तक च वीडियो में तब तक के लिए कीप लर्निंग